Hello guys, welcome back to the channel. कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. Cryptocurrency में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आप लोगों ने avoid करनी चाहिए, स्पेशली अगर हम बात करें सितंबर मंथ की, तो वो चीज़ें कहीं ना कहीं आपके साथ हो सकती है जो आप avoid करोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। क्या वो सारी चीज़ें हैं, एक एक करके बात करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक डिस्क्लेमर और देना चाहते हैं कि कोई भी आदमी आके आपके कमेंट सेक्शन में आके कमेंट करके ये बोले कि हमारा व्हाट्सएप नंबर है तो उनसे बच के रहना, वो सारे के सारे scammers हैं। किसी भी सोशल मीडिया से कभी भी हम आपसे कनेक्ट नहीं करते हैं एंड किसी को भी आपने अपने Crypto सेंड नहीं करने। किसी को अगर आपने अपने Crypto सेंड करे तो ये समझ लीजिए वो Crypto आपके हाथ से चले गए, वो कभी भी वापस नहीं आएंगे, कोई भी उनको रिकवर नहीं करवा पाएगा। cryptocurrency में बहुत सारे डिस्क्लेमर हम लोग देते हैं आपको, बहुत सारे क्रिएटर्स हैं जो आपको बताते हैं क्या-क्या चीज़ें avoid करनी चाहिए, बट उसी के बीच में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कहीं ना कहीं आप mistakes कर लेते हो, जिसकी वजह से या तो आपकी investment जो है वो चली जाती है या जिसकी वजह से आप कहीं ना कहीं गलत investment कर देते हो। एक एक करके बात करते हैं क्या सारी चीज़ें हैं। सबसे पहले चलते हैं CoinGecko app में, मार्केट का हाल देख लेते हैं, उसके बाद बात करते हैं एक एक चीज़ें जो हो सकती हैं in the month of September, जिससे आपने केयरफुल रहना है, जिसको आपने avoid करना है। तो साइड में आप देख सकते हो हमने ओपन कर दिया है CoinGecko app. Currently जो ग्लोबल मार्केट है वो अप है 3.8%, BTC is up 2.3%, ETH is up 6.7%। कल की डेट में जहां पे मार्केट बहुत ज़्यादा नीचे थी, आज मार्केट अगेन एक ग्रीन की तरफ मूवमेंट कर रही है। यस, मार्केट में वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा है। हम लोगों ने नोट करा है प्रीवियसली 2 वीक्स में मार्केट में वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा हो गई है एंड लोग कंफ्यूज हैं कि वो क्या करें, क्या वो पैसा इन्वेस्ट करें नहीं करें, अभी क्या सिनेरियो चल रहा है मार्केट का, क्या हमारे पैसे डाल के अभी बढ़ सकते हैं नहीं बढ़ सकते, स्पेशली क्योंकि eth merge जो है वो आने वाला है। बहुत सारे लोगों के बीच में ये कंफ्यूजन चल रहा है। आज की डेट में the best thing to do is कि जो आपके investment है आप उनको संभाल के रखो। Don't get into the FOMO mode. FOMO mode कहीं ना कहीं वेल्स चाहती है कि आप फोमो मोड में आओ, आप परचेजेस करो। जहाँ पे बहुत बड़े-बड़े Investor जो है वो ईथ का प्राइस ज़्यादा मूवमेंट करा रहे हैं, अगर आप यहाँ पे साइड में देख सकते हो। एंड ये कहीं ना कहीं बताता है कि लोगों को ये लालच दिखा के कि eth merge जो है वो आने वाला है, उसकी वजह से प्राइस मूवमेंट हो रहा है। People are going and buying ETH again for a short term. उसके साथ साथ जब भी वेल्स को प्रॉफिट हो रहा है वो अपना सेल कर रहे हैं एंड मार्केट अगेन नीचे आ रही है। जो रिटेल Investor है आपके और मेरी तरह, वो कहीं ना कहीं नर्वस हो रहे हैं and they are making losses on it. ये चीज़ें आप लोगों ने अभी avoid करनी है। क्यों avoid करनी है? मार्केट और नीचे आ सकती है, ये हमने कल भी बताया था आपको, उससे पहले भी बताया था। सीपीआई का डेटा जो है वो आने वाला है ऑन थर्टीन्थ ऑफ सितंबर, बहुत इंपॉर्टेंट डेट है। वहां तक कहीं ना कहीं हम भी कोई investment नहीं कर रहे हैं। हमने अपने पोर्टफोलियो में थर्ड एसआईपी जो है वो परचेज करनी है, जो कि अभी हम भी avoid कर रहे हैं, लुकिंग इनटू कि क्या नंबर्स निकल के सामने आते हैं एंड मार्केट कैसे रिएक्ट करती है उन नंबर्स पे। यस I agree, बहुत सारे ऐसी अपग्रेड्स हैं, बहुत सारी ऐसी अपडेट्स हैं जो मार्केट में है, बट उसी के साथ साथ ओवरऑल इकोनॉमिक कंडीशन जो है वो कहीं ना कहीं सही नहीं है। सबसे पहली चीज़ आपने ये avoid करना है फोमो मोड में परचेज करना। जहाँ पे मार्केट ऊपर की तरफ जाती है हम ओवर एक्साइटेड हो जाते हैं, हम ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं कि मार्केट तो है अब बुल रन में आ गई है, अब परचेज करेंगे तो बहुत अच्छा प्रॉफिट मिलेगा। वहीं पे मार्केट जब नेगेटिव गिरती है, जब हमारे बाइंग लेवल से नीचे आती है, तो कहीं ना कहीं हम लोग नर्वस होते हैं and we start selling off the crypto जो भी हमने परचेज करे थे, चाहे फिर वो शॉर्ट टर्म हो चाहे फिर वो लॉन्ग टर्म हो।
ये चीज़ें आप लोगों ने avoid करनी है। The second major thing which will happen around Eth merge is कि बहुत सारे scammers हैं जो आपके पास आएंगे, आपको बोलेंगे यार आप पुराना ईथ हमें दे दो, eth merge करके जो ईथ 2.0 है वो आप हमसे ले लो या दूसरे क्रिप्टोस हमसे ले लो। ऐसा कुछ भी नहीं करना है आपने। All you need to do is कि आपके जो ईथ है वो आपके बड़े एक्सचेंजेस में अगर पड़े हुए हैं तो वहाँ पे सेफ हैं, वहाँ पे वो ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएंगे। BINANCE ने तो अभी बंद भी कर दिया है विड्रॉल एंड डिपॉजिट ईथ का, तो कहीं ना कहीं वो चीज़ें अपने आप होंगी। You need not contact any person, किसी आदमी के पास जाके आपको ये बोलने की ज़रूरत नहीं है कि मुझे नया ईथ चाहिए। बहुत सारी कन्फ्यूजन मार्केट में है नए रिटेल इन्वेस्टर्स को, इसीलिए हम आपको ये बता रहे हैं कि किसी आदमी के बहकावे में ना आए। बहुत सारे लुक्रेटिव ऑफर्स आपको मिलेंगे eth merge से रिलेटेड, वो सारी चीज़ें आप avoid करें। And the same case will happen with Cardano ADA. ADA का जहाँ पे vasil hardfork आ रहा है वहाँ पे अगेन scammers आएंगे आपके पास, आपको बोलेंगे यार एक काम करो आप हमें अपने पुराने ADA दे दो, vasil hardfork से अपग्रेडेड हम आपको भेज देंगे, वो कभी भी वापस नहीं आएंगे। जैसे हम अपने डिस्क्लेमर में बताते हैं, किसी को भी आपने अपने Crypto सेंड नहीं करने। अगर आपके क्रिप्टोज पड़े in the top exchanges, for example अगर BINANCE में पड़े, वहाँ पे अपने आप वो अपग्रेड होंगे एंड आपके वॉलेट में, स्पॉट वॉलेट में वो पड़े रहेंगे। वहाँ पे आपको कोई भी टेंशन नहीं लेनी, कुछ भी अलग से कोई स्टेप नहीं करना है आपने, let it be there, वहाँ पे आपके पड़े रहेंगे, वो ज़्यादा सेफ है, ज़्यादा सिक्योर रहेंगे। उसी के साथ साथ अगर हम बात करें कि और क्या चीज़ें हैं जो हो सकती हैं in the month of September जिसकी वजह से हमें और लॉसेस हो सकते हैं, and that is the new investment. आज के टाइम में बहुत सारे लोग नई investment कर रहे हैं, हमें पता है मार्केट नीचे आएगी, जो नए इन्वेस्टर आए हैं मार्केट में, हम भी जो नेक्स्ट पोर्टफोलियो परचेस कर रहे हैं उसमें भी हम पैसा और डालेंगे। थर्ड लॉट जो हमने परचेस करना है, जैसे कि हमने आपको बताया था, we are looking after fifteenth of September. Second half of the month में हम देखेंगे कि कब हमने पैसा डालना है, कब मार्केट एकदम नीचे आती है, तब हम इन्वेस्ट करेंगे। बट वहाँ तक कहीं ना कहीं आपने होल्ड करना है, वहाँ पे कहीं ना कहीं आपने रुकना है। जब भी मार्केट नीचे गिरती है, अगेन कुछ ऐसे इन्वेस्टर हैं जो बोलते हैं यार हमें बोला गया था जब मार्केट नीचे गिरे तो परचेज करना है। यस, जब मार्केट नीचे गिरे तब परचेज करना है, but you will have to look into the entire scenario. वहाँ से मार्केट और नीचे गिर सकती है। आज के टाइम में बोलना बहुत ईजी है, बहुत सेफ है कि मार्केट यहाँ से काफ़ी ज़्यादा नीचे आ सकती है। BTC can easily touch fourteen thousand dollars, but yes उसके कॉन्ट्राडिक्ट में मार्केट जो है यहाँ से ऊपर भी जा सकती है। So you should have enough cryptos with you already. अगर आपने अभी तक इन्वेस्ट नहीं करा तो थोड़ा और वेट कर लो। यस, यही होगा बाद में कि आप इस लेवल में परचेज नहीं करोगे, अगर मार्केट ऊपर की तरफ चली जाती है थोड़ा महंगा परचेज करोगे, बट उतना रिस्क आपने लेना पड़ेगा। आज के टाइम में अगर आप परचेज करते हो, मार्केट यहाँ से नीचे गिरती है जिसके लेवल्स बहुत कम हैं, वहाँ पे कहीं ना कहीं आप ज़्यादा नर्वस हो गए, ज़्यादा आपको टेंशन होगी। इसी के साथ साथ आज के डेट में बहुत सारे लोग नए क्रिप्टोज की तरफ जाने की सोचते हैं, बोलते हैं यार ये नया Crypto MARKET में आया, ये परचेज कर लेते हैं। पुराने क्रिप्टोज में तो मूवमेंट ही नहीं हो रही, बल्कि वो नीचे आ रहे हैं फ्रॉम स्टार्ट ऑफ 22। नए Crypto में वो मूवमेंट हमें दिखाई देगी, नया Crypto परचेज करते हैं।
आज के टाइम में avoid those things. Yes, हम भी परचेज करते थे, पहले भी परचेज करते थे, अभी थोड़े टाइम पहले तक भी हमने परचेज करें, बट आज के टाइम में it is very easy to say कि avoid those things. नए Crypto की तरफ मत जाओ। नए Crypto जितने भी मार्केट में आ रहे हैं, बहुत सारे आते हैं, many, there are lots of them. ICO stage में आज की डेट में बहुत सारे क्रिप्टोज हैं जो पड़े हुए हैं, बट हम लोग उनकी तरफ नहीं देख रहे हैं आज की डेट में, because we are trusting the old cryptos, we are trusting the crypto जिन्होंने पहले पंप एंड डंप देख रखा है मार्केट में। जो नया Crypto आएगा, चाहे वो फिर अच्छा रोड मैप लेकर आए, चाहे फिर उसमें सब कुछ अच्छा हो, डेवलपर बहुत बढ़िया हो, बट आज की डेट में मार्केट का सिनेरियो ऐसे चल रहा है कि investment जो है मार्केट में नहीं आ रही, स्पेशली इन न्यू क्रिप्टोज। तो कहीं वहाँ पे आपको लॉस ना हो एंड लॉस आप कहीं बुक ना करा दो, इसकी वजह से हम बोलते हैं कि आप avoid करो। The worst thing which can happen is जो नया Crypto आया वो शायद गायब भी हो जाए, because उनके पास जो है investment नहीं आएगी उतनी जितनी उनको चाहिए होती है to sustain in the market. ये सारी चीज़ें आप लोगों ने नोट करनी है, ये सारी चीज़ें आप लोगों ने देखनी है, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो है सितंबर के मंथ में होने वाली है। जहाँ पे सीपीआई का डेटा है वहीं पे कहीं ना कहीं लोग बहुत क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं एमटी गॉक्स को। एमटी गॉक्स क्या करने वाला है, कब बिटकॉइन रिलीज करने वाला है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो होने वाली हैं in the second half of the month. वो सारी चीज़ें कहीं ना कहीं इफेक्ट करेगी मार्केट को, बहुत बुरा इफेक्ट करेगी। अगर वो इफेक्ट करती है तो ईजीली मार्केट जो है बहुत नीचे आएगी and that might be our purchasing level, that might be the level जहाँ पे हम थर्ड लॉट परचेज करेंगे अपने सेकंड पोर्टफोलियो का। And the third type of investor जो है आज की डेट में मार्केट में, वो बोल रहे हैं कि हम शॉर्ट शॉर्ट प्रॉफिट ले लेंगे। आज मार्केट ऊपर है, कल मार्केट नीचे जाएगी। हर एक आदमी की अपनी अजम्पशन होती है, अपनी स्पेकुलेशन होती है। कहीं ना कहीं आदमी जो है अपना दिमाग लगा के उसमें सोचता है कि अच्छा मार्केट ऐसे बिहेव कर रही है, ऐसा बिहेव करती आ रही है इन दी लास्ट टू वीक्स, आगे भी ऐसे ही बिहेव करेगी। आज की डेट में मार्केट ऊपर है, कल की डेट में अगर मार्केट वापस नीचे आती है तो वो लोग क्या करते हैं, वो फिर से परचेज कर लेंगे, बोलेंगे हम नेक्स्ट डे सेल ऑफ कर देंगे क्योंकि मार्केट जो है नीचे आ रही है फिर अगेन ऊपर जा रही है। Seven to eight percent, ten percent का हमें यहाँ पे डिफरेंस कहीं ना कहीं नजर आ रहा है, वो डिफरेंस हम अपना प्रॉफिट बनाएंगे। वो सारी चीज़ें मत करो। शॉर्ट टर्म के लिए आज के टाइम में सितंबर मंथ में किसी को भी मैं ये नहीं बोलूँगा कि जाके शॉर्ट टर्म में परचेज करो। I always purchase crypto for long term basis. क्या होगा उनका आगे जाके, क्या चीज़ें होंगी, वहाँ पे वो रिसर्च करना ज़्यादा बेटर है, ज़्यादा सक्सेसफुल है। Your chances of getting profit in a long term is more than getting the profit in short term. Market अगर यहाँ से नीचे डंप करती है, शॉर्ट टर्म के लिए अगर आप आए हो, एंड शॉर्ट टर्म के लिए अगर आप आए हो तो इसका मतलब आपने लमसम में परचेज करा है, आप एस आई पी नहीं कर रहे हो, आप उसको बार बार नहीं परचेज कर रहे हो to lower down the cost, तो कहीं ना कहीं आप ज़्यादा नर्वस हो गए, you will be looking into the market almost every second. वो सारी चीज़ें आप लोग avoid करो अभी तो ज़्यादा बेटर रहेगा आप लोगों के लिए, आपकी investment के लिए। यस, आगे जाके अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी, cryptocurrency में आगे जाके काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी। मार्केट यहाँ से अगर डंप भी करती है तब भी अपॉर्चुनिटी आएगी, मार्केट यहाँ से ऊपर जाती है तब भी हमारे पास अपॉर्चुनिटी आएगी। क्योंकि अगर मार्केट यहाँ से ऊपर जाती है, कई लोग ये बोलेंगे कि सर यहाँ से मार्केट ऊपर चलेगी तो आप बोल रहे हो मार्केट नीचे आएगी, अगर मार्केट ऊपर चलेगी तो एकदम से ऊपर नहीं जाएगी। आज की डेट में बहुत ईजीली बोला जा सकता है कि all the cryptos are down 70 to 80 to 90% from their all time high. Market अगर यहाँ से ऊपर जाना स्टार्ट करती है तो कहीं ना कहीं हम 10% आज के टाइम में जो है उससे 10% कॉस्टली में ही वो Crypto परचेस करेंगे। बट ओवरऑल हमारे पास वो टाइम होगा, वो टाइम फ्रेम होगा जहाँ पे हम वो प्रॉफिट निकाल सकते हैं। हमारे पास वो रिसर्च करने का और टाइम होगा कि हम लोगों ने क्या करना है आगे। ऐसा नहीं है कि जो क्रिप्टोज के ऑल टाइम हाई हैं वो क्रिप्टोज खाली वहीं पे जाकर रुक जाएंगे। They will break the all time high, चाहे इस साल करें, चाहे नेक्स्ट ईयर करें, चाहे उसके नेक्स्ट ईयर करें, कभी ना कभी तो अपना ऑल टाइम हाई ब्रेक करेंगे। जब वो ब्रेक करेंगे that is our profit. You will have to look into the bigger picture. Short picture देखने में बहुत इंटरेस्टिंग लगती है कि 10% 20% प्रॉफिट हम हर दिन कमा सकते हैं, बट जहाँ पे आप लॉन्ग टर्म देखते हो वहाँ पे कहीं ना कहीं आपको ज़्यादा सक्सेस मिलने के चांसेस हैं। आप लोग बताओ, आप लोगों को क्या लगता है, सितंबर मंथ पॉजिटिव में क्लोज होगा या नेगेटिव में क्लोज होगा? नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। विद दैट सेड गाइस, आज का वीडियो करते हैं पे एंड। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.